Hello students, welcome again, yes, in our YouTube channel Eazy Maths by Sanjay sir. Class 10th ongoing है, maths class 10th chapter number 7 है और हम कर रहे हैं आज exercise 7.2 का क्वेश्चन नंबर 5 और ये क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो स्टूडेंट्स देखते हैं क्वेश्चन हमारे पास क्या है। Question number 5, find the ratio in which the line segment joining A and B के पॉइंट दे रखे हैं divided by the x axis। सबसे मेन पॉइंट ये है कि किसको डिवाइड कर रहा है, ये x axis को डिवाइड कर रहा है। It means ये जो पॉइंट लाइन सेगमेंट है जो x axis को डिवाइड करेगा, ये x axis है इसको डिवाइड करेगा तो हमारे पास क्या होगा, वो कौन सा रेशो है, वो रेशो निकालना है हमने। और x axis को जब कोई भी पॉइंट डिवाइड करता है तो x axis को डिवाइड करेगा तो y की वैल्यू क्या होगी, जीरो। याद रखिए x axis को डिवाइड करेगा y की वैल्यू जीरो। तो हमारे पास कौन से पॉइंट हो जाते हैं उसको हम अभी लेट कर लेंगे। Then also find, एक और चीज फाइंड करनी है हमने, coordinate of the point of division, जिससे वो डिवाइड कर रहा है वो कोऑर्डिनेट कौन से हैं वो हमने फाइंड करने हैं। देखिए बहुत ही आसान है, पहले क्वेश्चन को समझना है फिर इसको करना है। I hope आप समझ गए होंगे कि पहले पॉइंट जो करते हैं डिवाइड किस पॉइंट पर कर रहा है, हमें पता चल गया y 0 है और x axis रहेगा यहाँ पर। और दूसरी बात ये x axis के पॉइंट हमारे पास आ गए कि जिस पॉइंट पर वो डिवाइड करेगा वो हमारे पास होगा x और y हो जाएगा 0। अब देखिए उसके बाद क्या होता है, और रेशो का हमें पता नहीं है, सबसे बड़ी बात है रेशो का पता नहीं है। रेशो हम लेट कर लेंगे, कोई भी रेशो हम रेशो लेट कर लेंगे कि यहाँ पर जो डिवाइड करने वाला रेशो है वो के रेशो 1 है। के रेशो 1 कर लेंगे हम लेट, तब भी इजी आ जाएगा। M1 M2 रखेंगे तब भी आ जाएगा, आपकी मर्जी है, जो मर्जी लेट कर सकते हैं। के रेशो 1 भी लेट कर सकते हैं और M1 और M2 भी कर सकते हैं, जो आपकी मर्जी है वो भी आप ले सकते हैं। मैं M1 M2 से लेकर करूंगा, के से तो सभी कर देते हैं। देखिए अब हम इसका सोल्यूशन करते हैं। Let the required points on the x axis। देखिए जैसे कि मैंने बताया कि x axis पर पॉइंट y 0 होगा, तो हमने पॉइंट लेट कर लिया कि x axis पर जो पॉइंट है वो कौन सा पॉइंट है, x axis का जो पॉइंट है वो हमने लेट कर लिया है x axis, that is P x और y 0। देखिए x और y 0, which Divides the line segment, जो लाइन सेगमेंट को क्या कर रहा है, लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग, कौन सी ज्वाइनिंग दे रहा है ये देख लेते हैं। ज्वाइनिंग ए के पॉइंट हमारे पास है 1 -5 एंड बी, और बी के पॉइंट हमारे पास है -4 और 5। Let the required points on the x-axis px0 which divides the line segment joining this in the ratio m1 m2, m1 ratio m2। अब सिंपल हम यूज करेंगे now by using section formula. अब सेक्शन फॉर्मूला I think आप अभी को तो दिमाग में हो गया होगा। अब ये जो हमारे पास पॉइंट है वो कौन से पॉइंट है, देखिए यहां लिख लेते हैं। हमारे पास जो जिसको डिवाइड करता है रिक्वायर्ड पॉइंट हमने लिए हैं ये x0, it means x0। हमारे पास जो फार्मूला है m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 and y के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास होते हैं m1 y2 plus m2 x1 upon m1 plus m2। तो स्टूडेंट्स ये हमारे पास सेक्शन फार्मूला है और जो रिक्वायर्ड पॉइंट है वो ये दे रखे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब देखिए हमारे पास क्या है, कैसे करना है, बहुत ही आसान तरीके से वैल्यू ही सब्स्टिट्यूट करेंगे। अब देखिए x का हमें पता नहीं है, x निकालना है और ये जीरो दे रखा है, हम वैल्यू रिप्लेस करेंगे m1 हमने m1 ले रखा है और x2 की बात की जाए तो x2 हमारे पास है ये पॉइंट, ये x1 और y1 और ये x2 और y2। अब देखिए x2 हमारे पास है -4 -4 प्लस m2 ही है और x1 की बात की जाए तो x1 हमारे पास 1 है, तो ये हमारे पास आ गया 1 अपॉन m1 plus m2। अब y के कोऑर्डिनेट लेंगे हम, तो y के कोऑर्डिनेट में भी m1 m ही रहेगा और y2 की बात की जाए तो हमारे पास 5 है, मल्टी 5 प्लस m2 और y x1 sorry m2 और y1। अब y1 की बात की जाए तो y1 हमारे पास क्या है -5 अपॉन m1 plus m2। देखिए ये हमने सेक्शन फार्मूला लिख लिया है। अब सिंपल हमने कंपैरिजन किसका करना है जिससे हमारे पास रेशो निकल आए। हमारे पास क्या आता है रेशो। अब देखिए हम इसके बाद जो निकाल रहे हैं पॉइंट वो कैसे निकलेंगे, पहले इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। -4m1 और plus m2 upon m1 plus m2। उसके बाद इसको सॉर्ट आउट करेंगे, 5 1 5 हो जाएगा, 5m1 plus minus minus 5m2 upon m1 plus m2। अब सिंपल देखिए हम पहले रेशो निकालेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये बाय कंपैरिजन now हमारे पास हो जाएगा जीरो लेंगे ये वाला और ये वाला हम लेंगे, आपस में कंपैरिजन कर देंगे। तो देखिए हमारे पास क्या है, ये 5m1 minus 5m2 upon m1 plus m2 is equal to, हम इसके साथ कंपैरिजन करेंगे इसका, ये जीरो के बराबर है, हमने सिर्फ बाई कोऑर्डिनेट लिया है। यस, ये और ये कोऑर्डिनेट लिए हैं, कंपैरिजन कर दिया आपस में। अब देखिए जब ये इधर मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास क्या आएगा। अब देखिए जब इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आएगा, 5m1 plus, sorry minus है यहाँ पर, माइनस हमारे पास है 5m2, ये 5m2 upon, जब अपॉन वाली वैल्यू जो है वो इधर चली जाएगी, ये m1 plus m2 और जीरो से कर देंगे इसको मल्टीप्लाई। जब जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 5m1 minus 5m2 is equal to 0। अब देखिए 5m1 ये माइनस है, इधर जाकर प्लस का हो जाएगा। फिर क्या करेंगे हम रेशो की फॉर्म में लिख लेंगे m1 ये मल्टीप्लाई है, इसको हम इधर ले आएंगे नीचे, और ये 5 है और इस 5 को हम इधर ले जाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा, ये ले जाएंगे, कंटिन्यूटी रूल है कि मल्टीप्लाई को डिवाइड होता है। अब देखिए क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया, हमारे पास क्या आ गया m1 upon m2 1 upon 1, it means therefore m1 ratio m2 1 ratio 1। ये हमारे पास रेशो आ गया है जी, बहुत आसान तरीके से m1 m2 ratio आ गया है। अब हमने रिक्वायर्ड पॉइंट्स यहां वैल्यू पुट करनी है, यहां पर ये है, यहां पर वैल्यू पुट कर देंगे, यहां पर हमारे पास आ जाएगा सारे का सारे, हमने ये सारी वैल्यू पुट कर देंगे m1 m2 की, तो हमारे पास आ जाएगा ये जो भी पॉइंट हमने निकालने हैं, क्योंकि इसने पूछा हुआ है also find the coordinate, therefore required कोऑर्डिनेट्स आ जाएगा ये PX0। अब देखिए हमने सिर्फ m1 m2 की वैल्यू पुट करनी है 1 1, तो देखिए -4 और इधर है 1, m1 की वैल्यू 1 है प्लस m2 की वैल्यू 1 है अपॉन m1 plus m1 1 1 है, और उसके बाद ये तो हमारे पास 0 ऑलरेडी है तो यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है, सारा 0 हो जाएगा ये। अगर आपको शक है तो हम पुट करके देख लेते हैं। ये हमारे पास 1 और -5 फिर 1 अपॉन 1 प्लस 1, तो देखिए हमारे पास क्या आता है ये 4 प्लस 1 और 1 1 कितना हो जाएगा 2, ये माइनस का 4 था और ये हमारे पास आ गया 5 माइनस 5 अपॉन 2। तो देखिए हमारे पास रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट्स क्या आ रहे हैं, 4 में से एक लेस किया -3 और 2 का 2 और यहाँ माइनस कर देंगे 0। तो देखिए हमारे पास ये रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट्स आ गए हैं। तो ये हमारे पास कोऑर्डिनेट्स हैं, आप आसानी से इसको फाइंड कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि क्वेश्चन लंबा चला गया, हमने सिर्फ प्रॉपर वे से किया है। हमने रेशियो जो है m1 m2 लिए हैं और सिंपल जो दिया है उसी को हमने किया है। I hope आपकी समझ में आया होगा। तो आप इस तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं और एग्जाम में मार्क्स ले सकते हैं। क्वेश्चन को दोबारा फिर देखिए स्टूडेंट्स, I hope आपकी समझ में आया होगा। इसी तरह का कंटेंट पाने के लिए बने रहिए Eazy Maths के साथ। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Then मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक yes, have a nice time.